Welcome back traders and investors, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल थिंक Finance में। चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। तो दोस्तों, इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड के बारे में। क्यों यहाँ पे आप देखेंगे कि अडानी के स्टॉक्स के अंदर इतनी ज़्यादा गिरावट जो है देखने को मिली, कैसे अंबुजा सीमेंट्स एंड एसीसी जैसे स्टॉक्स के अंदर पुश देखने को मिला है, तो इन चीज़ों के बारे में बात करते हैं सबसे पहले तो। एंड एक फैक्टर मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूँ वीडियो के शुरुआत में ही कि देखो, एक बार अगर इतना बड़ा डाउनफॉल देखने को मिलता है, ब्रेकडाउन देखने को मिलता है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि कंपनी बेकार हो गई, कंपनी ख़राब हो गई। इस फैक्टर को डेफिनेटली, अ, कंसिडर करना, माइंड में रखना, ऐसा नहीं होता है। बट देखो, आपको ना दो चीज़ें समझनी होती हैं। अंबुजा सीमेंट्स जैसे स्टॉक जो है वो मार्केट के साथ में को रिलेटेड है। को रिलेटेड का, को रिलेशन का मतलब होता है कि अगर निफ्टी गिर रहा है, मार्केट गिर रहा है, तो ये स्टॉक्स के अंदर भी एक तेज फॉल देखने को मिलेगा। एंड इनकी जो कोर, जो ये हायर साइड पे इनका कोरिलेशन होता है, तो आपको ये फैक्टर एक कंसिडर करना है। और सेकेंडली आपको एक और बात ये समझनी है कि अंबुजा सीमेंट्स इतने समय से न्यूज़ के अंदर था, तो न्यूज़ इम्पैक्ट तो देखने को मिलेगा ही। तो अब, आ, अडानी ग्रुप के साथ में क्या हुआ है, देखो यहाँ पे एक US activist investor, uh, research company है, ये आप देख पा रहे हैं नाम, उन्होंने एक बेसिकली रिपोर्ट यहाँ पे इशू करी है अडानी ग्रुप के अगेंस्ट में। एंड यहाँ पे शाम को ही अगर आप देखेंगे तो अडानी ग्रुप के जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं, उनका यहाँ पे मैसेज भी आ गया कि उन्होंने बेसलेस रिगार्ड कर दिया है बेसिकली इसको। बट ये तो देखो, ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी। तो अंबुजा सीमेंट्स के अंदर जो ड्रॉप देखने को मिला है, इसका मतलब ये डेफिनेटली नहीं है कि कंपनी खराब है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मैं कितनी बार एनालिसिस कर चुका हूँ उसका, फंडामेंटली बहुत अच्छी ग्रोथ है कंपनी में। ऑल्दो मैं इस सेक्टर को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करता, उसके पीछे रीज़न क्या है कि मुझे लगता है अगर मैं आज इन्वेस्ट कर रहा हूँ फॉर फ्यूचर, तो ग्रीन एनर्जी के अंदर जो है ज़्यादा स्कोप है as compare to these stocks. उस फैक्टर को मैं माइंड में रखता हूँ, मैं कंसिडर करता हूँ, तो वो मेरा रीज़न है। बट यहाँ पे डेफिनेटली आपके पास एक अलग रीज़न होगा कि आपको ये शेयर पसंद आ रहा है, तो आपको वो चीज़ें कंसिडर करनी है। अदरवाइज अंबुजा सीमेंट्स की सेल्स में अच्छी ग्रोथ है, यहाँ पे कंपनी पैसा भी बना रही है, सब कुछ है, कोई प्रॉब्लम वाली चीज़ नहीं नजर आती है ऐसी कंपनी में। डिविडेंड 6.3 रुपीज़ का लास्ट डिक्लेयर करा था। अब देखो चार्ट्स पे क्या है, चार्ट्स पे दो चीज़ें हैं जो आपको देखने को मिलेंगी, जो आप विटनेस करोगे यहाँ पे। फर्स्ट ऑफ ऑल, इस कंपनी ने अपने सपोर्ट प्राइस को ब्रेक करा है जो 481 के आसपास था। अदरवाइज यहाँ पे देखिए न्यूज़ नहीं आती, मार्केट रिटेस्ट नहीं आते, जैसा हम लोगों ने बात करी मार्केट के साथ में कोरिलेशन है इस कंपनी का। अगर ये सब नहीं होता तो आप देखते कि इसी लेवल को, इस रेजिस्टेंस को जब ब्रेक करा था स्टॉक ने, तो इस लेवल से ही एक अच्छे ब्रेकआउट्स देखते फर्दर, बट वो चीज़ हमें नहीं देखने को मिली। स्टॉक लोअर साइड पे ड्रैग हो गया, 481 के नीचे क्लोजिंग दी है, वॉल्यूम भी आ गई है क्योंकि यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स ने काफी ज्यादा एक्टिवली बाइंग करी थी स्टॉक में एंड उन, वो अपने स्टेक को बहुत जल्दी सेल ऑफ करते हुए नजर आए।
तो एक हमको ये फैक्टर देखने को मिला है अंबुजा सीमेंट के अंदर। सेकेंडली अगर अभी आप देखते हो तो स्टॉक जो है वो यहाँ पे आप देखेंगे कि उसने हंड्रेड ईएमए को भी ब्रेक कर दिया है। तो स्टॉक फर्दर हमें 392 के लेवल तक हेड होता हुआ नजर आ सकता है अगर ऐसी ही जर्नी को कंटिन्यू करता है, क्योंकि यहाँ पे और कोई सपोर्ट नहीं है, इसी जोन के अंदर आ सकता है स्टॉक। 425 से 390 के बीच में जो जोन है उस लेवल तक आता हुआ नजर आ सकता है। इसका मतलब डेफिनेटली ये नहीं होता कि कंपनी खराब हो गई। अगर आपको लगता है छः महीने, आठ महीने, साल भर, दो साल के लिए, तो मुझे भी ये पसंद है शेयर्स, बट मैंने जैसा आपको बताया कि मेरा यहाँ पे विजन जो है वो हम लोग अलाइन नहीं कर पाते हैं, इस वजह से मैं सीमेंट स्टॉक्स के अंदर जो है नई पोजीशंस नहीं बना रहा हूँ। एंड स्विंग ट्रेड के हिसाब से इस समय इन लेवल्स पे अच्छा था। यहाँ पे हम लोगों ने बात भी करी थी, अगर आप मेरे चैनल को पहले से फॉलो कर रहे हैं तो। बाकी कोई प्रॉब्लम या डरने वाली बात नहीं है, बस सही लेवल्स पे बाय करो, स्टॉप लॉसेस को फॉलो करो, तो कोई टेंशन होगी ही नहीं। आपका कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ में, तो अब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।